नमस्कार। हेलो सुकन्या केयर टीम। आप सभी को अभी जो टॉपिक पे हम डिस्कशन करेंगे वो है प्रोडक्ट की क्वालिटी। प्रोडक्ट क्या है? एक्चुअली बहुत लोगों को अभी ये भी नहीं पता है कि सुकन्या केयर के प्रोडक्ट की क्या क्या खासियत है या आप टिप्स पे कैसे याद रख सकते हैं कि आपके प्रोडक्ट में क्या बेहतर है। तो उसी विषय में बात करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ये जानिए कि आपका जो सुकन्या केयर का सैनिटरी पैड है वो हंड्रेड परसेंट Biodegradable है। पहला पॉइंट यही है, मतलब ये जैव अपघटित है, यानी कि सड़ गल के खाद बन जाएगा। आप जब यूज़ करके इसको कहीं भी फेंक देंगे या मिट्टी में दबा देंगे या पानी में डाल देंगे या ऐसे ही खुले में भी छोड़ देंगे तो भी सड़ गल के वो खाद बन जाएगा, पहला। दूसरा, ये प्रोडक्ट हर्बल प्रोडक्ट्स हैं, यानी कि सुकन्या केयर का जो पैड है वो हर्बल है। हर्बल मतलब क्या? जो पेड़ पौधों से बनता है। तो जो सुकन्या केयर का पैड है वो कागज़ से बना हुआ पैड है और उसमें जिलेटिन पाउडर है। जो कागज़ है वो पेड़ पौधों से बनता है और जो जिलेटिन पाउडर यूज किया गया है जो ब्लड को सोखता है वो केले के डंफल को प्रोसेस करके बनाया गया है। तो ये पूरी तरीके से हर्बल है। हर्बल होने की वजह से ये इको फ्रेंडली है, यानी कि जब आप इसको इस्तेमाल करके फेंक देते हैं तो सड़ गल के खाद हो जाता है, मतलब आपके पर्यावरण को भी कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है। चौथी इसमें बड़ी बात है कि ये हाई सोकिंग कैपेसिटी के साथ है। हाई सोकिंग कैपेसिटी मतलब कि इसमें जो सोखने की क्षमता है वो बहुत ज़्यादा है। जैसे नॉर्मल जो हमारा पीरियड है उसमें 30 से 80 एम एल का ब्लड डिस्चार्ज होता है पूरे तीन दिनों में, यानी कि एक दिन में जो डिस्चार्ज होता है वो मैक्सिमम सत्ताईस अट्ठाईस एम एल का होता है। और जो आपका सुकन्या केयर का पैड सोखता है, एक सिंगल पैड, वो 100 से डेढ़ सौ एम एल तक सोखता है। यानी कि अगर कोई चाहे तो इस पैड को पूरे पीरियड साइकिल में लगा सकता है। लेकिन उसमें ये होता है कि डॉक्टर्स का कहना है कि तीन चार घंटे में पैड चेंज कर दीजिए, या तो हाइजीन को मेंटेन करने के लिए तीन चार घंटे में पैड चेंज कर दीजिए। लेकिन कोई ये नहीं जानता है कि ये तीन चार घंटे में ही पैड चेंज क्यों करना है, क्योंकि आपका जो मार्केट वाला पैड है उसमें प्लास्टिक है और रुई है जो बहुत लंबे समय तक नहीं चलता है और वो इन्फेक्शन भी क्रिएट करने लगता है, जो बैक्टीरिया आते हैं उसमें बढ़ने लगते हैं। तो इस वजह से डॉक्टर भी बोल देते हैं कि तीन चार घंटे में आप पैड को चेंज कर दें। जबकि जो सुकन्या केयर का पैड है, एक पैड है, एक पैड आप चौबीस घंटे तक कम से कम लगा सकते हैं। उसमें Anion चिप लगा हुआ है जो एल्कलाइन सोल्यूशन बनाता है, जैसे आपकी बॉडी से टच होता है, जिसकी वजह से उसमें कोई भी बैक्टीरिया वायरस नहीं रहते, पनपते नहीं हैं, बढ़ नहीं सकते। आते तो हैं लेकिन बढ़ते नहीं हैं, ख़त्म हो जाते हैं, जिसकी वजह से कोई इन्फेक्शन नहीं होता है, कोई बदबू नहीं आती है, कोई पेन नहीं होता है। तो इस वजह से आप इस पैड को लंबे समय तक इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद जो इसमें बेहतर एक बात ये है कि ये पैड जो हैं वो बहुत पतले हैं। बहुत पतले मतलब बहुत ही पतला है। आप इसको अगर लगाते हैं तो आपको पता ही नहीं चलता है आपने अलग से कुछ ले रखा है, कुछ ऐसा हैवी नहीं फील होता है। तो लंबे समय तक आप कैरी करते हैं, आपको पता ही नहीं चलता कि आपने कुछ लिया है और आप।